Hello guys, what's up? I hope you are doing fine. This is me Mir Waheed, and today I am going to teach you the remaining two continents, that is the Europe and uh, Antarctica and Australia, right? तो आज हम इसको कंप्लीट करेंगे, देखते हैं कब कहाँ तक हो जाएगा। तो इंशाल्लाह विद इन टू डेज़ में मैं आर्ट एंड कल्चर जो है स्टार्ट करने वाला हूँ, राइट। तो अभी हम स्टार्ट करते हैं। I hope आप लोग रिवाइज करते होंगे। अभी जो है ना इस मंथ में क्या हो गया, इन पंद्रह दिनों में थोड़ा सा वीकनेस आने लगी है, तो उसकी वजह से एनर्जी भी नहीं बच रही, तो पढ़ा पढ़ा भी नहीं पा रहा था मैं अच्छे से। और स्टूडेंट्स का भी काफ़ी ज़्यादा ये फीडबैक मिला कि सर पढ़ा ही पढ़ा नहीं जाता इन दिनों। तो हम एक काम करो, दो तीन दिन वेट ही करो। वेट इसका मतलब ये नहीं कि आप बुक्स को बंद ही करो, जितना पढ़ सकते हो उतना पढ़ो, ज़्यादा लोड भी मत लो। इन चार पाँच दिनों तक जब तक ईद ईद हो जाएगी, एक वीक अभी ईद को फ्राइडे तक, फिर फ्राइडे सैटरडे को तीन दिन, थर्सडे फ्राइडे सैटरडे को थोड़ा सा एंजॉय करो अच्छे से ईद के दिन, ठीक है। उसके बाद जो है फिर संडे से अगर करना होगा या मंडे से फिर फुल फ्लेज तरीके से तैयारी करो, ठीक है। सो that तब तक आपको दो तीन दिन में रिकवरी भी हो जाएगी, ठीक है, इन एक एक महीने से, राइट। तो आज जो हम स्टार्ट करने वाले हैं वो हम रिमेनिंग पार्ट ज्योग्राफी का करेंगे। I am presenting this lecture series through Triple S, one of the best platform for free education, having more than one lakh twenty seven thousand subscribers. तो ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को शेयर करो और सब्सक्राइब करो और अपने फ्रेंड्स को भी इनवाइट करो कि वो क्या करें, वो चैनल को क्या करें, सब्सक्राइब करें, सो that उनको भी इस चैनल से बहुत बेनिफिट मिल जाएगा, ठीक है। दूसरा हो गया एग्जाम पोस्टपोनमेंट। अभी S S C C G L का पोस्टपोनमेंट हो गया, बहुत सारे एग्जाम्स जो है स्टेट्स के वो पोस्टपोन हो रहे हैं, लेकिन अभी कुछ पता नहीं जे के एस एस बी क्या करेगा। पोस्टपोन तो होगा ही, लेकिन अब नोटिफिकेशन कब आएगी ये कुछ पता नहीं है इनका। जब आ जाएगा तो आपको पता चल जाएगा। तो आप अपनी प्रिपरेशन उस हिसाब से चलो जिस हिसाब से आप कर रहे थे। ये सोचो कि आपका फर्स्ट मतलब आपको जून में ही एग्जाम है, उसी तरीके से आप लेकर चलो, फिर चेंज करेंगे। जब जून आ जाएगा फिर आप चेंज कर सकते हो, ठीक है, जब वो चीज़ होगा। तो दूसरी बात यह है कि तीसरी बात ये है कि मैंने आपको दिखाया भी था नोट्स, नोट्स मेरे अवेलेबल हैं, अगर किसी को चाहिए होता तो मार्केट से ले लेना। अब कंपाइल्ड मिल जाएगा आपको स्पाइरल बाइंडिंग के साथ। तो किसी स्टूडेंट ने मुझे सेंड किया था, बोल रहे सर आपके नोट्स मार्केट से मिल रहे हैं, तो अगर आपको लेना होगा तो ले सकते हैं, ये मार्केट में भी अभी अवेलेबल है, आप इसको ले सकते हैं, ठीक। आज जो हम पढ़ने वाले हैं वो हम पढ़ेंगे Europe को अच्छे से समझेंगे, हमें Australia को समझना है और हम समझेंगे एंटार्क्टिक को समझना है, ठीक है। तो मैप्स के थ्रू ही हम समझेंगे, मैप्स के थ्रू। उसके बाद जो है जो थ्योरी होगी, थ्योरी के पार्ट तभी समझ में आ जाएगा जब आप मैप्स को एनालाइज करोगे, देखोगे अच्छे से, राइट। उसके बाद जो है आपका ये World Geography जो अच्छे से कवर होता है, उसके बाद इस इस लेक्चर कंप्लीट करने के बाद फिर अच्छे तरीके से नोट्स बना लो, इसका आराम से नोट्स बना लो। अगर एक दिन भी लगेगा इन पाँच पाँच लेक्चर्स को कवर कवर करने में नोट्स बनाने में इन पाँच छः लेक्चर्स को, जितना World Geography एक दिन भी अगर लगेगा, एक दिन बैठो एक जगह पर और बना लो अच्छे से नोट्स। किस तरीके से क्या होता है, पहले प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखो, मतलब जो जेके जो S S C C G L में World Geography के कॉन्टिनेंट्स के ऊपर क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, पहले क्वेश्चंस को देखो, आंसर नहीं देखना, सिर्फ क्वेश्चंस देखो किस किस्म के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। फिर जब मेरा लेक्चर आप पीडीएफ देखोगे, उस पीडीएफ को फिर उस हिसाब से लिखो जिस हिसाब से आपको क्वेश्चंस में ऑप्शंस दिए होंगे, सो that आपको एक फोकस रहेगा कि नहीं ऑप्शन भी किस तरीके से पूछा जाता है, क्या माउंटेन्स के बारे में पूछा जाता है वर्ल्ड के, क्या क्या वर्ल्ड के जो जो World Geography में सी के बारे में पूछा जाता है, ओशंस के बारे में पूछा जाता है, ठीक है, किस किस माउंटेन के बारे में ज़्यादा पूछा जाता है, ठीक है, किस किस डेजर्ट के बारे में पूछा जाता है, तो उस हिसाब से फिर आप लिस्टिंग करोगे और नोट्स बना लो। ये ज़रूरी बताना था मुझे यहाँ पर, ठीक है, क्योंकि ये कंप्लीट होने वाला है, अब आप अपने नोट्स आराम से बना सकते हैं, ठीक है। तो अभी जो हम पढ़ने वाले हैं वो है एंटार्क्टिक नहीं, Europe हमें पढ़ना है। रुको एक सेकंड, हाँ Europe कहाँ गया, हम्म Europe Europe ये Europe है पूरा, ठीक ठीक ठीक, ये Australia, ये Australia, ठीक। हाँ यहाँ पर देखो Europe का फिजिकल मैप है, ध्यान से समझो Europe का क्या है, फिजिकल मैप Europe का है, आप इसको ध्यान से देख सकते हैं यहाँ पर अगर आपको समझ आ रहा है। ये हो गए एक मैप। दूसरा जो है यहाँ पर हम देखेंगे कुछ चीज़ें, हाँ पहले ये समझो आप, यहाँ पर ज़्यादा क्लियर नहीं है इसमें तो दिखाता हूँ मैं आपको। सेकंड, हम्म ये देख लो, मैं कंट्रीज का नाम बताऊंगा, आप कंट्रीज जहन में रहना चाहिए कौन कौन सी कंट्री क्या है। नंबर फर्स्ट अगर मैं बात करूंगा, यहाँ पर ऊपर से आ जाओ, यहाँ से, यहाँ से जाओ नीचे से, ठीक है। ये एशिया आपको ये वाला पता है, ये वाला पोर्शन जो है एशिया है, यहाँ से यहाँ तक जो मैं बॉर्डरिंग बना रहा हूँ, जो मैं बॉर्डर बना रहा हूँ यहाँ पर इस ये भी क्या है, ये अफ्रीका है। मैंने पहले बोला था आपको अफ्रीका जो है ये टच करता है Europe को एक जगह पर, वो आपको पता है मोरक्को जो है वो स्पेन के साथ कनेक्ट हो रहा है, आपको यहाँ तक ये पता है, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ इस चीज़ को, ठीक। हाँ, अब देखो क्या होता है यहाँ पर, इसको मैं ऊपर लेकर जा रहा हूँ थोड़ा सा सो that आपको समझ। हाँ अब देखो यहाँ पर, यहाँ पर स्पेन आपको पता है, यहाँ से स्पेन है। क्वेश्चन आ जाएगा कि Europe जो है ये Australia को, सॉरी अफ्रीका को किस जगह पर टच करता है, आपको बोलना है ये मिलता है कहाँ पर मिलता है, स्पेन में। आ रही बात समझ, स्पेन किसके साथ मिलता है, आपको बोलना है मोरक्को के साथ। एक लोकेशन होती है जिसको बोलते हैं गिब्राल्टर, याद रखना गिब्राल्टर, याद रखना इसको गिब्राल्टर। मैंने क्या बोला, एक लोकेशन है जिसको क्या नाम दिया जाता है, गिब्राल्टर होता है। आगे चलते हैं हम, आगे अगर देखेंगे आगे ये स्पेन के ऊपर आ जाओ फ्रांस है, स्पेन के ऊपर फ्रांस है, उसके ऊपर आ जाओ लग्जमबर्ग है, याद रखो लग्जमबर्ग है, ठीक है। उसके बाद आ जाओ ऊपर जर्मनी है, जर्मनी के साइड में आ जाओ यूके जिसको आप इंग्लैंड भी बोलते हो, उसके लेफ्ट साइड आ जाओ ये है आयरलैंड। मैंने क्या बोला, मैंने स्टार्ट किया स्पेन से, ये कंट्रीज़ का ऑर्डर आपको याद रखना है, तब आपको पता चलेगा क्या हम क्या पढ़ रहे हैं। सबसे पहला जो है that is Spain, उसके बाद ऊपर आ जाओगे फ्रांस, फ्रांस के बाद ऊपर आ जाओ लक्जमबर्ग, उसके बाद आ जाओ जर्मनी, जर्मनी के लेफ्ट साइड में आ जाओ यूके, यूके के लेफ्ट साइड में आ जाओ ये आयरलैंड है, यहाँ तक ये हो गया। ऊपर आ जाओ, ऊपर जो है बेल्जियम है, ब्लैक से लिखा है बेल्जियम है। ऊपर आ जाओ नीदरलैंड भी है, Europe का पार्ट, ये पूरा Europe का पार्ट है। ऊपर आ जाओ स्कॉटलैंड है, ये Europe का पार्ट है। ध्यान से समझो, अभी आप जो मैं आपको कंट्री इसका नाम बताता हूँ, जो भी कंट्रीज उनके नाम बताता हूँ, जो बीच में ये ब्लू कलर का है ये वाटर है, इनके बारे में भी हम पढ़ेंगे। आगे आ जाएंगे ऊपर देखो, एक तो स्कॉटलैंड है एक साइड से, दूसरे साइड से बेल्जियम है, नीदरलैंड है और दूसरे साइड से स्वीडन है, याद रखो। उसके बाद जो है पोलैंड भी है, चेक रिपब्लिक भी है Europe का पार्ट, ऑस्ट्रिया, ऑस्ट्रिया हंगरी आपने नाम सुना होगा, Austria Hungary world war second, world war first में सुना होगा नाम। ऑस्ट्रिया हंगरी की बात करेंगे, ऑस्ट्रिया और हंगरी एक जगह पर है यहाँ पर। आगे आ जाओ, आगे जो स्लोवेनिया यहाँ पर है, इटली थोड़ा सा नीचे आ जाओ, इटली यहाँ पर है, वेटिकन सिटी यहाँ पर देखो, वेटिकन यहाँ पर है, ठीक है, वेटिकन। उसके बाद आ जाओ सर्बिया, सर्बिया याद रखो सर्बिया। दूसरा हो आपके पास ग्रीस, ठीक है, जिसको एथेंस भी बोलते हैं। हाँ, उसके बाद उसके बाद यूक्रेन, यूक्रेन देखो यहाँ पर है, यूक्रेन भी किसका पार्ट है, आपको बोलना है ये Europe का पार्ट है। उसके बाद ऊपर आ जाओ, ठीक है, बेलारूस भी है, ऊपर आ जाओ एस्टोनिया भी है, ठीक है, लिथुआनिया भी है और लातविया भी है। ये सभी चीज़ों का आपको नाम याद रखना है, ठीक है, ये हो गया। रोमानिया भी आप यहाँ पर देखो। उसके बाद क्या है, मैकडोनिया की भी बात करेंगे यहाँ पर, Europe और टर्की यहाँ पर देखो इसको, ये ये वाला पोर्शन जो है टर्की तो इस साइड है, टर्की तो ये एशिया का पार्ट है, टर्की तो एशिया का पार्ट मैंने पहले बोला था, ठीक है। और यहाँ पर टर्की का मैंने बोला था एक पार्ट आपको कहाँ पर मिलेगा, Europe में आपको मिलेगा, ये मैंने आपको बताया था। उसके बाद ये तो हो गया यहाँ पर, यहाँ तक तो ये हो गया, ठीक है। जॉर्जिया याद रखो, जॉर्जिया किसका पार्ट है, Europe का पार्ट है, जॉर्जिया याद रखना, ठीक है। और यहाँ पर एक और लाइन यहाँ पर जो है इसको बोलते हैं यूराल। यूराल क्या क्या करता है, ये Europe को एशिया के साथ मिला देता है। अब ये पूरा कलर जो कौन सा वाला कलर, ये वाला कलर जो है ना, ये वाला कलर यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर जो भी मैं कर रहा हूँ इस चीज़ को, ये सारा एफ इसका एशिया का पार्ट है। ये वाला पोर्शन जो है ये अफ्रीका का पार्ट है, और ऊपर वाला पोर्शन जो है अपना जो ये है जो हम पढ़ रहे हैं इसको बोला जाता है Europe. I hope Europe की कंट्रीज़ के बारे में मैंने आपको बताया हुआ है मैप के ज़रिए से। आगे और आ जाओ, आगे और आ जाओ, फिनलैंड भी Europe का पार्ट है, नॉर्वे भी इसका पार्ट है, स्कॉटलैंड भी इसका पार्ट है, ठीक है, डेनमार्क आइलैंड भी इसका पार्ट है, ये आपको यहाँ तक तो पता है आपको, ये इसका पार्ट है। आइसलैंड भी Europe का ही पार्ट आता है, ठीक है। यूरोपियन रेशिया, जिसको आप रेशिया बोलते हो, ठीक है, यूएसएसआर रेशिया बोलो आप, ठीक है, तो ये भी किसका पार्ट है, ये भी Europe का ही पार्ट है। एक माउंटेन है जो सेपरेट करता है Europe को एशिया से, आप उसको बोलते हैं यूराल माउंटेन। टिप्स पे याद रखना है इस यूराल माउंटेन को, ठीक है, ये हो गया। इसका मतलब फिर आप बताओ इक्वेटर या Tropic of Cancer, Tropic of Capricorn, कौन सा चीज़ पास होता है किसके, कौन सा इक्वेटर सॉरी कौन सा लैटिट्यूड पास होता है Europe के थ्रू? आपको बोलना है सर आर्टिक सर्कल जो है ये पास होता है Europe के थ्रू। कौन सा पास होता है? आपको सिर्फ और सिर्फ बोलना है आर्टिक सर्कल पास होता है Europe के थ्रू और कुछ भी पास नहीं होता है। I hope यहाँ तक ये बात समझ आई होगी। आगे देखो ध्यान से, यहाँ पर मैं इसको तो यहाँ पर मैं दिखाता हूँ आपको, ठहरो एक सेकंड, ठीक है। यहाँ पर देखो ये वाला पोर्शन जो है मेडिटेरेनियन सी, ध्यान देख ध्यान से देखो मेडिटेरेनियन सी पे क्वेश्चन पूछा जाता है। देखो एशिया भी मेडिटेरेनियन सी के साथ है, यहाँ से यहाँ देख सको टर्की, यहाँ पर देखो लीबिया भी किसके साथ है, मेडिटेरेनियन सी के साथ है। उसके बाद देखो यहाँ पर तुनिशिया भी किसके साथ है, मेडिटेरेनियन सी के साथ में, और यहाँ पर ग्रीस भी जो है मेडिटेरेनियन सी के साथ है, और यहाँ पर ये हो गया मेडिटेरेनियन सी। उसके बाद आगे चलोगे बे आप बिस्के, मैंने आपको बोला था बे आप बिस्के किसके आसपास है, आपको बोला फ्रांस और स्पेन के आसपास है। इंग्लिश चैनल के नाम का नाम भी मैंने बोला था आपको, इंग्लिश चैनल भी आपको याद रखना है। उसके बाद वेल्स आइलैंड है, यहाँ पर वेल्स भी आप याद रखोगे यहाँ पर। उसके बाद नॉर्थ सी, ऊपर मैंने लिखा नॉर्थ सी है। उसके बाद बाल्टिक सी याद रखना, रेशिया में कौन सा सी आता है, इसमें सीज का नाम बताता हूँ आपको, बोलना है सर बाल्टिक सी रेशिया में आते हैं। फिर एक और क्वेश्चन पूछा जाएगा ब्लैक सी, ब्लैक सी के इसके साथ आता है। क्वेश्चन पूछा जाता है ब्लैक सी के साथ कौन कौन बॉर्डर बनाता है, आपको बोलना है टर्की बॉर्डर बनाता है इसके साथ, यूक्रेन जो है इसके साथ बॉर्डर बनाता है, उसके साथ क्या बनाता है, और सर्बिया जो है बॉर्डर बनाता है। ये सभी बॉर्डर्स किसके साथ बनाता है, जॉर्जिया भी इसके साथ आ जाएगा, ये Europe जो भी सॉरी रशिया भी है, ये भी ब्लैक सी के साथ बॉर्डर बनाता है। इस साइड से देखोगे आप, इस साइड से ये वाला, ये जो है पूरा अटलांटिक ओशन है Europe के इस साइड से, ठीक है, लेफ्ट साइड से। आगे चलते हैं और देखते हैं इसमें क्या है। अब क्वेश्चन है ग्रेट ब्रिटेन किसको बोलते हैं, आपने सुना होगा ग्रेट ब्रिटेन, ग्रेट ब्रिटेन आपने नाम सुना होगा। ये जो लाइन बनी हुई है ना, ये वाली लाइन, ये वाली लाइन यहाँ से यहाँ से ऐसे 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 ऐसे, ये वाला पोर्शन, ये ये वाला पोर्शन, ठीक है, ये ग्रेट ब्रिटेन है, ठीक है। उसके बाद ये देखो ये आयरलैंड है, ये वाला पोर्शन जो है जो ग्रीन कलर से बनाया हुआ है, रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड है ये, ठीक है, आ रही बात समझ, ये आपको लिखना है। दूसरा हो गया ये ये भी इसका पार्ट है, ये भी इसका पार्ट है, पूरा जो है ये इसको बोलते हैं आयरलैंड, इसमें रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड भी आता है और दूसरा जो था नॉर्दर्न आयरलैंड भी आता है, ठीक है। उसके बाद आपको क्या आता है, ये ग्रेट ब्रिटेन जो आता है इसमें स्कॉटलैंड जो है, वेल्स भी आ जाएगा, इंग्लैंड जो है, लंदन इसका जो कैपिटल है, जो भी है, ये सब कुछ किस में आ जाता है, ये ग्रेट ब्रिटेन में आता है, ये आपको पता होना चाहिए। और ये ये पूरा जो है, ये बड़ा वाला सर्कल जो है, इसके अंदर जो भी आता है ये सब कुछ, चाहे ये Republic of Ireland, North Ireland की बात करें, स्कॉटलैंड की बात करें, मतलब आयरलैंड और ग्रेट ब्रिटेन को मिलाकर क्या बनता है, ब्रिटिश आइल्स। क्या बनता है, ब्रिटिश आइल्स, याद रखना ब्रिटिश आइल्स बनता है, आइल्स बनता है, याद रखना ब्रिटिश आइल्स जो है ये इनको मिलाकर बनता है, किसको, ग्रेट ब्रिटेन को मिलाकर, आयरलैंड को मिलाकर ये इसके साथ क्या बनता है, ब्रिटिश आइल्स। क्वेश्चन पूछ सकते हैं इन चीज़ों के बारे में, इसलिए आपको पता होना चाहिए, ठीक है। United Kingdom of Great Britain and North Ireland, ठीक है, ये पूरा जो बन गया फिर United Kingdom, United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland, ठीक। उसके बाद आगे चलते हैं और मैप्स को देखेंगे, ये मैंने आपको दिखा दिया। हम्म माउंटेन्स की मैं बात कर रहा हूँ, यहाँ पर देखो इंपॉर्टेंट जो है आपको याद रखना है, एक माउंटेन है जिसको बोलते हैं बाल्कन। मैं बताऊंगा बाल्कन स्टेट के बारे में बताऊंगा मैं आप, आपको, लेकिन अभी आप याद रखो जितना मैं बता रहा हूँ उतना ही याद रखो। एक माउंटेन है, क्वेश्चन पूछा जाएगा, माउंटेन है, उस माउंटेन का नाम क्या है जो Europe में है, आपको बोलना है उस माउंटेन का नाम है बाल्कन माउंटेन है। मैंने क्या बोला, बाल्कन माउंटेन एक माउंटेन है जो कि Europe में देखने को मिल रहा है। ये एक इंपॉर्टेंट रेंज है जो आपको याद रखना था, ठीक। हाँ, ये हो गया यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट था, ये मैंने आपको दिखाया। हम्म, एक सेकंड। हम्म और माउंटेन्स भी देखो यहाँ पर, यहाँ पर मैं इसको जूम कर रहा हूँ, यहाँ पर आपको समझ में आ जाएगा। ये वाला माउंटेन जो है जिसको बोला जाता है स्कैंडिनेवियन माउंटेन, क्वेश्चन आ जाएगा कि स्कैंडिनेवियन माउंटेन कहाँ पर, आपको बोला स्कैंडिनेवियन माउंटेन जो है ये कहाँ पर है, ये Europe में है। उसके साइड में जो है एक आइसलैंड है और दूसरा जो है नॉर्वेजियन सी है, और इस साइड जो है ये अटलांटिक ओशन है, इसको नॉर्थ सी बोला जाता है। ये पूरा हो गया कौन सा वाला, ब्रिटिश आइल्स। ये अभी मैंने दिखाया था आपको ब्रिटिश आइस आइल्स जो है, ब्रिटिश आइल्स जो है ये क्या है, ये मैंने अभी दिखाया था आपको पिछले वाली स्लाइड में, ठीक है। यहाँ पर नॉर्दर्न सी भी आप देख सकते हैं। उसके बाद आगे चलो, आगे जो है ये जो है बाल्टिक सी है, ये आपको दिखाया मैंने, बे ऑफ बिस्के ये भी मैंने आपको बताया। आगे चलो कोला पेनिनसुला, आप क्वेश्चन पूछे कोला पेनिनसुला कहाँ पर, आपको बोला ये कोला पेनिनसुला है, ये है Europe में, कोला पेनिनसुला भी Europe में है। एक प्लेन है जिसको बोला जाता है ईस्ट यूरोपियन प्लेन, प्लेन का भी यहाँ नाम याद रखना है। नॉर्थ यूरोपियन प्लेन भी होता है, और क्या होता है आगे चलेंगे, <clears throat> ठीक है। क्वेश्चन पूछा जाएगा कार्पेथियंस कहाँ पर है, कार्पेथियंस कहाँ पर है, आपको बोलना कार्पेथियंस जो है ये भी Europe में है, ठीक है। उसके बाद जो है एब्रिनियन, ठीक है, एब्रिनियन एब्रिनियन एब्रियन एब्रियन पेनिनसुला, ये भी एक मैंने बोला अभी, एक मैंने बोला एब्रियन पेनिनसुला, दूसरा मैंने आपको बोला कोला पेनिनसुला, दोनों पेनिनसुला का नाम याद रखना है, ठीक है। ये देखो बाल्कन्स यहाँ पर है जो अभी मैंने आपको दिखाया था बाल्कन, ठीक है, बाल्कन स्टेट, तो ये हो गया। उसके बाद जो है ये हो गया मेडिटेरियन सी, मैंने आपको बताया था, ये जो इम्पोर्टेंट था ये मैंने आपको बताया। हम्म कुछ रिवर्स की बात करेंगे यहाँ पर, यहाँ से आ जाओ रिवर्स, यहाँ से देखते हैं, शुरू करते हैं रिवर्स के बारे में। यहाँ पर जो है टैगस रिवर जो है, दूरो है, ठीक है, लोरिया है, रिहाने, याद रखना ये जो रिहाने है ना ये इंपॉर्टेंट है, इसमें से जो आपको याद रखना है, इसमें से यही एक इंपॉर्टेंट जो आपको याद रखना है एक और रिवर, क्योंकि इस बार इसके बारे में आगे मैं थ्योरी में बताऊंगा आपको कोई क्या क्या होता है, ठीक। वोल्गा रिवर भी याद रखना आपको, वोल्गा रिवर भी इसके अंदर आता है। एक और रिवर है जिसको बोलते हैं यूराल, ठीक है, याद रखना यूराल रिवर भी है और योल्गा रिवर भी है और यूराल रिवर भी है। ये वोल्गा रिवर है, सॉरी वोल्गा रिवर है और उसके ऊपर जो है ये यूराल रिवर है। आगे देखते हैं और भी क्या होगा, मैंने आपको बता दिया है ये भी। हम्म जेनेवा, ठीक है, और भी पार्ट्स देखो इसके, ठीक है, और भी पार्ट्स देखो यहाँ पर। यहाँ पर आप देख सकते हो लेस्बन देख सकते हो, मैड्रिड आप देख सकते हैं यहाँ पर, रोम यहाँ पर, बेलग्रेड आप देख सकते हो, ठीक है, यहाँ पर बुडापेस्ट आपने नाम सुना होगा, वारसो आपने नाम सुना होगा, बर्लिन नाम सुना होगा, तो एम्स्टरडेम नाम सुना होगा, लंदन आपने नाम सुना होगा, ये सभी आपको याद रखें। जेनेवा आपने नाम सुना होगा, पेरिस आपने नाम सुना होगा, ठीक है, ये सभी आपको या केवी याद याद रखना, मॉस्को आपने नाम सुना होगा, ठीक है, रशिया का जो कैपिटल है, ये सभी जो है आपको याद रखना है। इन कैपिटल्स के बारे में आपको सब कुछ याद रखना है। मैंने पहले बोला ये कैपिटल वाला काम जो है आपको खुद करना है, ठीक। एक सेकंड रुको, ये ऊपर इसको करना पड़ेगा पहले, ठीक है। नीचे देखो इस्तांबुल, यहाँ पर नीचे देख सकते हो आप, यहाँ पर इस जगह पर देखो ये इस्तांबुल है, ठीक है, जिसको मैंने सर्कल किया है, इस्तांबुल है, ठीक है, <clears throat> ये आपको याद रखना है, ठीक। उसके बाद यहाँ पर देखो एक साइड से फ्रांस है, एक साइड से फ्रांस है ये वाला, एक साइड से जर्मनी, ये पूरा ये पूरा देखो ये पूरा जर्मनी है, ये वाला पोर्शन जो पूरा जर्मनी है। तो इस साइड देखो ये जर्मनी है, यहाँ पर फ्रांस है, नीचे देखोगे तो नीचे स्विट्जरलैंड है, और एक रिवर आ जाता है, इसलिए मैंने बोला अभी एक इंपॉर्टेंट रिवर है जो यहाँ से पास होता है, उसको क्या बोलते हैं, उस रिवर को बोला जाता है कौन सा river, R H I N E, ठीक है, रेहान रिवर आप बोल सकते हो इसको, ये यहाँ से पास हो जाता है, ठीक है। रिहाने रिवर जो है या रिहान रिवर भी बोल सकते हो उसको, ठीक है। ये कहाँ से पास होता है आपको बोलना है, ये जर्मनी के थ्रू पास होता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है इस क्वेश्चन के बारे में। बस तीन ही आपको इतना याद रखना, जर्मनी के थ्रू ये पास होता है, और इतना याद रखना ये फ्रांस है एक साइड से, दूसरे साइड से जर्मनी और स्विट्जरलैंड। आपने नाम सुना बेसल का नाम सुना, बेसल एकॉर्ड या बेसल का नाम सुना होगा ना, ये देखो बेसल जो है यहाँ पर स्विट्जरलैंड में बेसल है, देखो यहाँ पर ये बेसल, यहाँ पर एक जगह है जहाँ पर ये सर्कल है।
उसके बाद आगे चलो, ये सारा आपको यही थ्योरी में आपको मिल जाएगा। अभी कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जो थ्योरी में लिखा है वो मैं बता दूंगा आपको, फिलहाल आप चीजों को समझो, ठीक है। एक और रिवर है जिसको बोला जाता है दानो बे रिवर, एक रिवर है जिसको बोलते हैं दानो बे रिवर। ध्यान से देखो, जर्मनी से आता है, ऑस्ट्रिया के थ्रू जाता है, ऑस्ट्रिया के थ्रू, उसके बाद के रिपब्लिक के थ्रू, स्लोवाक रिपब्लिक के थ्रू जाता है, उसके बाद हंगरी से पास होकर निकल जाता है और कहाँ पर जाता है, सर्बिया के थ्रू भी पास हो जाता है और उसके बाद रोमानिया के थ्रू। आप बोलोगे सर आप ऐसा क्यों बोल रहे हैं, आपको क्या याद रखना, आपको पूछा जाएगा जो दानोबे, ये जो है D A N U Danube river जो है ये किस किस कंट्री के थ्रू पास, तो आपको पता होना चाहिए Germany, Austria, Hungary, Republic, Romania, Serbia, इन कंट्रीज यहाँ यहाँ पर बुल्गारिया जो है इसके थ्रू जो है ये पास हो जाता है। ये आपको लिस्ट पता होना चाहिए किस किस स्टेट के थ्रू पास हो जाता है, ठीक। ये मैंने आपको बता दिया। और मैंने आपको बोला आर्टिक, आर्टिक ओशन, आर्टिक जो है, आर्टिक सर्कल जो है इसके थ्रू पास हो जाता है। उसके बाद वाटर बॉडीज हैं, बॉडीज ऑफ वाटर, Europe की इंपॉर्टेंट वाटर बॉडीज है जिनका आपको नाम याद रखना है। इसके लिए लिस्ट बना लेना है, आपको सीधा एक लिस्ट बना लेना है Europe की वाटर बॉडीज कौन कौन से आपको बोलना है। सबसे पहले Europe के एक साइड से आता है एक सी जिसको बोलते हैं नॉर्वेजन सी, ठीक है। दूसरा आ जाएगा फिर ऊपर से एक सी और आता है जिसको बोलते हैं बेरेंट सी। मोस्ट इंपॉर्टेंट पूछा जाता है, बेरेंट सी पे क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है कि बेरेंट सी कहाँ से पास, बेरेंट सी कहाँ पर है, आपको बोलना बेरेंट सी Europe में है। उसके बाद व्हाइट सी होता है, गल्फ ऑफ बोथनिया, याद रखना गल्फ ऑफ बोथनिया पूछा जाता है, गल्फ एक गल्फ है बोथनिया, मैंने पहले भी बोला आपको गल्फ क्या होता है, देखो लैंड के अंदर जैसे पानी चला जाता है इसको बोलते हैं गल्फ ऑफ बोथनिया। उसके बाद यहाँ पर देखो गल्फ, गल्फ ऑफ फिनलैंड, ठीक है, यहाँ पर आप देखो गल्फ ऑफ रीगा, यहाँ पर गल्फ ऑफ रीगा। उसके बाद जो है यहाँ पर ये वाला देखो बाल्टिक सी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बाल्टिक सी को आपको याद रखना मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उसके बाद आ, क्या है ये, उसके बाद जो है, उसके बाद आगे चलते हैं, ठीक है। इंपॉर्टेंट इन दो को याद नहीं रखना है, जो ये सका ग्रेग जो है ये कभी नहीं पूछा जाता, बट स्टिल मैप पे आप देख सकते हो इन दो को, जो जो मैं नाम बोलता हूँ उनको सिर्फ याद रखना है इस चीज़ में। एक आपको याद रखना है, फिर से मैं रिपीट कर रहा हूँ, ये नॉर्वेजियन सी याद रखो। उसके बाद मैंने बेरेंट सी के बारे में याद रखना आपको, गल्फ ऑफ फिनलैंड याद रखना, गल्फ ऑफ रीगा याद रखो, बाल्टिक सी को ज़्यादातर याद रखो। और उसके बाद नॉर्दर्न अटलांटिक ओशन में नॉर्दर्न सी एक आ जाता है, ठीक है। उसके बाद जो जिसको चैनल को मैं बताऊँ, स्ट्रेट ऑफ डोवर और इंग्लिश चैनल को याद रखो, याद रखो क्वेश्चन आ जाएगा आपको स्ट्रेट ऑफ डोवर, क्योंकि मैंने मुझे स्ट्रेट का लिस्ट पे आज बताना है, और इंग्लिश चैनल पे आपके क्वेश्चन आ जाएगा, इंग्लिश चैनल पे आपको याद रखना, ये इंग्लिश चैनल है, यहाँ से पास हो जाते हैं। बे ऑफ बिस्के मैंने आपको ऑलरेडी बताया, इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये हो गया।
उसके बाद ये जो है गल्फ ऑफ वेनिस, ये आपको याद नहीं रखना है। एड्रियाटिक सी आपको याद रखना है, ये जो है सी एक है जिसको बोलते हैं एड्रियाटिक सी, क्वेश्चन पूछा जाता है एड्रियाटिक सी कहाँ पर है। ब्लैक सी पे तो हमेशा क्वेश्चन पूछा जाता है, ये भी आपको याद रखना है। सी ऑफ मारमारा, ये मैंने कल आपको बताया था अगर आपको याद होगा। और अपना जो है बड़ा वाला जो है जिसको बोलते हैं मेडिटेरेनियन सी, ये आपको याद रखना है। उसके बाद स्ट्रेट ऑफ गिब्राल्टर, ये इस चीज़ में से जो जो आपको इसमें दिख रहा है वो आपको याद रखना है, जो मैं जहाँ पर मैंने ज़्यादा फोकस किया है, ठीक है। और एक स्ट्रेट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट स्ट्रेट जिसको बोला जाता है बास्पोरस स्ट्रेट, याद रखना बास्पोरस स्ट्रेट जो है ये इसमें पूछा जाता है, ये मैंने आपको दिखाया, ठीक है। रेशिया, लिथुआनिया, ठीक है, गल्फ ऑफ बोथनिया, यहाँ ये मैंने दिखाया Baltic Sea, Baltic Sea, Gulf of Finland ये दिखाया मैंने, गल्फ ऑफ रीगा भी दिखाया मैंने, लेक, ये एक लेक है यहाँ पर, ठीक ठीक है। वो अब थ्योरी में चला जाऊंगा मैं, ठीक है, थ्योरी में चला जाऊंगा। स्कैंडिनेवियंस एंड नॉर्डिक कंट्रीज, याद रखना कुछ कंट्रीज हैं जिनको बोलते हैं स्कैंडिनेवियन कंट्रीज। यहाँ पर देखो इस कलर का दिखा, जहाँ पर भी देखोगे ये स्कैंडिनेवियन कंट्रीज है, स्कैंडिनेवियन और नॉर्डिक कंट्रीज है। कौन सा वाला कलर, ये वाला कलर, ये वाला, यहाँ से यहाँ से यहाँ, ये वाला पोर्शन जो है, ये वाला पोर्शन और ये वाला पोर्शन, ये हो गया एक पोर्शन। दूसरा आपको पूछा जाएगा कि आप बताओ नॉर्डिक कंट्रीज कौन सी है। नॉर्डिक कंट्रीज, नॉर्डिक कंट्रीज ये वाली कंट्रीज है जो डार्क में है, थोड़ा सा डार्क में, ये डार्क में ये वाली है, ठीक है। उसके बाद जो है बाल्टिक कंट्रीज, बाल्टिक कंट्रीज जो है जो पूरा ब्लू कलर में देखने को मिल रहा है। अब कौन कौन सा है स्कैंडिनेवियन कंट्रीज में, आपको बोलना है स्कैंडिनेवियन कंट्रीज में डेनमार्क, नॉर्वे, स्वीडन। क्वेश्चन पूछा जाता है which of the following is a Norwegian country, फिर आपको वहां पर कॉम्बिनेशंस दी गई हो, दिया जाएगा कि कौन कौन से कॉम्बिनेशंस स्कैंडिनेवियन में आ जाता है। आपको बोलना है डेनमार्क, नॉर्वे, स्वीडन जो है इसके अंदर आ जाता है। फिर आपको पूछा जाएगा अच्छा ये बताओ कि नॉर्डिक नॉर्डिक कंट्रीज कौन कौन से, आपको बताना है फिनलैंड इसके अंदर आ जाता है और आइसलैंड आ जाता है। कौन सा लैंड, फिन और आइस, याद रखना है फिन और आइस जो है ये कौन सी कंट्रीज आपको बोलना है, नॉर्डिक कंट्रीज है। उसके बाद बाल्टिक कंट्रीज कौन कौन से आपको बोलना है, बाल्टिक कंट्रीज जो है दैट इज लिथुनिया, याद रखना लिथुनिया, मैंने क्या बोला लिथुनिया, याद रखना। दूसरा जो है लातविया आपको याद रखना है, ये इसके अंदर आ जाता है। तीसरा जो है दैट इज इथोनिया आपको याद रखना है। मैंने क्या बोला, मैंने बोला तीन कंट्रीज जो है बाल्टिक कंट्रीज के अंदर आ जाता है, एक है लातविया, दूसरा इथोनिया, तीसरा है लुथेनिया। मैंने बोला स्कैंडिनेवियन कंट्रीज में कौन कौन सा, आपको बोला डेनमार्क, नॉर्वे और स्वीडन। तीसरा मैंने आपको बोला नॉर्डिक कंट्रीज को आपको बोला फिनलैंड और आइसलैंड। ये आपको याद रखना है क्योंकि क्वेश्चन पूछा जाएगा यहाँ पर कंट्रीज के बेस पे which of the following is a Nordic countries या स्कैंडिनेवियन कंट्रीज, आप देख लेना इससे क्वेश्चन पूछा जाता है। आ, उसके बाद जो है आप इटली के आसपास देख सकते हो, ये इटली है, ठीक है। आ, बस अब इसमें ज़्यादा फोकस नहीं है, इसको छोड़ो, बस इतना ही देखो आप इटली है कहाँ पर एक्चुअली, आपको पता चलना चाहिए इटली कहाँ पर है। ये पूरा इटली है, जो भी ये येलो कलर का है, ये वाला, ये वाला, ये पूरा इटली है, ये वाला भी इटली है, ये वाला भी इटली है, ये पूरा जो है इस तरीके से ये पूरा इटली है, ये वाला, ये वाला पोर्शन जिसको मैंने, और ये लेकर इटली का ही पार्ट है। आप देख सकते हो कौन कहाँ कहाँ से इटली है।
अच्छा ये हो गया आर्टिक और एंटार्क्टिक, ठीक है। हाँ न्यूजीलैंड दिखाया था मैंने आपको, हमने क्या बोला ये Europe था, ठीक है। तो अब हम क्या जाएंगे, थ्योरी पे जाएंगे तो और थ्योरी को पढ़ेंगे, ठीक। एक सेकंड रुको। हाँ, सबसे पहला पॉइंट जो है आपको जो याद रखना है Europe के बारे में, वो मैप्स तो मैंने देखा है, मैप्स में मैंने क्यों आपको 10-15 मिनट लगाए मैप्स के ऊपर, क्योंकि मैप से ही आपको पहले कंट्रीज़ का नाम जब पता चलेगा, ये मैं लेवल के हिसाब से चलना पड़ता है, इसको तैयारी करने पर लेवल के हिसाब से, जब तक आपको कंट्रीज़ का पता नहीं चलेगा, क्योंकि जब मैं थ्योरी में कंट्रीज़ का नाम पढ़ूंगा अब अब आपको पता चलेगा नहीं सर ने इस कंट्री के बारे में बताया है, कुछ ना कुछ तो है ये। It is the second smallest continent after Australia. याद रखना ऑस्ट्रेलिया के बाद सबसे स्मॉलेस्ट कॉन्टिनेंट जो है that is Australia, और ऑस्ट्रेलिया के बाद कौन सा स्मॉलेस्ट है आपको बोलना है, कौन सा सबसे स्मॉलेस्ट ऑस्ट्रेलिया, और उसके बाद जो है आपको बोलना है Europe जो है second smallest continent after Australia है। तो हो गया पहला point. It is separate from Ural, from Asia by Ural, मतलब यूराल माउंटेन है एंड कैसस, कैसस, याद रखना इस पॉइंट को, ठीक है, बाय यूराल एंड कोकेसिस, याद रखना कोकेसिस इसका नाम है, ठीक है, mountains and partially by Caspian Sea and Ural river. तो याद रखना ये मैं एशिया, ये मैं यहाँ पर सपोज Europe बना रहा हूँ, ये मैंने एशिया बना लिया है। Europe और एशिया को सेपरेट कौन करता है, ज़्यादातर पूछा जाता है यूराल माउंटेन, और एक और माउंटेन है जिसको बोला जाता है को कोकेसिस, याद रखना कोकेसिस इसको बोला जाता है, Caucasus mountain and partially by Caspian Sea and Ural river. मैंने आपको दिखाया यूराल रिवर भी मैंने दिखाया आपको, और मैंने आपको कैस्पियन सी भी यहाँ पर दिखाया, ये वो आप देख सकते हैं। अगर आपको वो बात समझ में आ गई होगी जो मैंने आपको मैप में दिखाया है। अब मैं मैप पे वापस नहीं जाऊंगा, टाइम लगेगा। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो आपको एसएसबी या एसएससी में पूछा गया है, इसलिए यहाँ पर मैंने इसको पहले हाईलाइट किया हुआ, कौन सा पूछा गया, ये मैंने ऑलरेडी हाईलाइट किया हुआ है यहाँ पर, मतलब ये एग्जाम में पूछा गया। फिर स्टेट्स का नाम यहाँ पर Balkan states group of nine countries, इसमें नाइन कंट्रीज इसने लिखा है बाल्कन स्टेट्स में, ठीक है। नौ कंट्रीज जो हैं बाल्कन स्टेट्स के अंदर आता क्वेश्चन पूछा जाएगा कि बाल्कन बाल्कन स्टेट्स में से कौन सी कंट्रीज नहीं है। फिर option A, option B, option C, option D, D तीन में से कोई कंट्री नहीं होगी और वो दे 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 देगा। लेकिन जब आपको नाइन पता होंगे तो आप उसको आइडेंटिफाई करोगे, बोलोगे ये बाल्कन के अंदर नहीं आता है। Group of nine countries namely Serbia, ये आपको याद रखना, मोंटेनेग्रो याद रखना, स्लोवेनिया याद रखना, ठीक है, क्रोएशिया, बॉस्निया, ठीक है, ये सभी आ, हर्ज़ेगोविना, ठीक है, Macedonia, Bulgaria, Greece, Romania, Albania, ये आपको याद रखना है। इन नाइन कंट्रीज का याद रखना है कि बाल्कन स्टेट्स में कौन कौन सी कंट्रीज आती है। उसके बाद however Montenegro Montenegro became an independent state in nine sorry two thousand six. इसमें से जो भी नाइन कंट्रीज है इसमें से एक कंट्री ऐसी है जो कि इंडिपेंडेंट स्टेट बनी है। कब वो कंट्री इंडिपेंडेंट बनी है आपको बोलना है 2006 में। उसका नाम क्या है? मोंटेनिग्रो, याद रखना मोंटेनिग्रो उसका नाम है। उसके बाद है बाल्टिक स्टेट्स की बात की मैंने मैंने अभी बोला बाल्टिक स्टेट्स, मैंने मैप पे भी देखा है। देखो अब कितना आसान हो जाता है हमें पढ़ना, यहाँ पर ज़्यादा फोकस करने की जरूरत भी नहीं है क्योंकि मैप्स पे आपने देख लिया। It is a group of three countries namely Estonia, Lithuania and Latvia, मैंने आपको दिखाया, यहाँ पर ज़्यादा स्ट्रेस देने की जरूरत नहीं है। Low countries Belgium, Netherland and Luxembourg वहाँ पर नहीं था मैंने, लेकिन कंट्रीज का नाम बताया आपको कौन कौन सी, बेल्जियम, नीदरलैंड जो है और लग्जमबर्ग, ठीक है, उसकी इनको बोला जाता है लो कंट्रीज। क्वेश्चन पूछा जाएगा लो कंट्रीज कौन से हैं, स्कैंडिनेवियन कंट्रीज पे क्वेश्चन पूछा गया, that's why it is highlighted here, ठीक है, ये मैंने हाईलाइट किया हुआ है, ठीक है। तो Scandinavian countries Iceland, Norway, Sweden, Finland, Denmark are called as Scandinavian countries. फिर से मैं रिपीट कर रहा हूँ, Iceland, Norway, Sweden, Finland, Denmark, ये जितने भी कंट्रीज हैं पांच कंट्रीज हैं, आइस, नॉर, स्वीडन और फिन, याद इसको आप याद रख सकते हो, ठीक है। एनएसएफ गेम भी है ना, गेम भी हम खेलते हैं, कोई भी गेम होती है शायद, तो आप इसको याद रख सकते हो। उसके बाद ग्रेट ब्रिटेन तो मैंने आपको बताया, Scotland, Wales, England together are called as Great Britain. याद रखना स्कॉटलैंड को मिलाओ वेल्स के साथ, वेल्स को इंग्लैंड के साथ मिलाओ और उसको बोला जाता है, याद रखो Waheed Sir, ठीक है, ऐसे आप याद रख सकते हो, Waheed Sir और ई, ई हो गया इंजीनियर, याद रखो इंजीनियरिंग है, ठीक है। तो यहाँ पर डब्ल्यू का मतलब वेल्स, एस का मतलब स्कॉटलैंड और ई का मतलब इंग्लैंड, ठीक है। और इसको बना सकते हो ग्रेट, ग्रेट ब्रिटेन में कौन है, कौन ग्रेट ब्रिटेन में, Waheed Sir ने इंजीनियरिंग ग्रेट ब्रिटेन से किया, बस इतना आप याद रख सकते हो। उसके बाद कोड्स आप खुद बना सकते, तब आपको याद रहेगा, अदरवाइज आप कंफ्यूज हो जाओगे इस चीज़ में, क्योंकि यहाँ पर ग्रुप्स में दिया गया, पहले बताओ ग्रेट ब्रिटेन कौन सा है, यूनाइटेड किंगडम में क्या क्या आता है, ठीक है। यूनाइटेड किंगडम की बात करेंगे, यहाँ पर यूनाइटेड किंगडम के अंदर खुद ग्रेट ब्रिटेन आता है और दूसरा आता है नॉर्थ ईयर, नॉर्दर्न आयरलैंड, जो मैंने अभी बताया आपको मैप पे मैंने देखा है, और jointly called as UK United Kingdom, याद रखना यूनाइटेड किंगडम किसका बना है, आपको बोलना है Great Britain plus Northern Ireland का मतलब होता है ग्रेट सॉरी यूनाइटेड किंगडम। उसके बाद ब्रिटिश आइल्स, मैंने अभी बोला आपको ब्रिटिश आइल्स के बारे में, Northern Ireland, the Irish Republic and Great Britain are jointly called as British Isles, ये भी मैंने आपको मैप में देखा है, मैप को देख लेना, आपको यहाँ पर ज़्यादा फोकस करने की जरूरत नहीं है, ठीक। उसके बाद in South East Asia, South East sorry South East Europe जो है, मतलब ये वाला Europe है, ये हो गया ईस्ट, ये वेस्ट, ये नॉर्थ, ये साउथ।
ठीक है। साउथ ईस्ट मतलब ये वाला साइड, Europe का ये वाला साइड आपको ढूंढना है। उसमें क्या है, in south east Europe there are extensive grasslands called steppes. Question most important मानो, most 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 important question पूछा जाएगा आपको, ये ये क्लाइमेट के साथ भी रिलेटेड नहीं वहां से। और दूसरा आपको पूछा जाएगा कि स्टेपीज जो है ये कहाँ का ग्रासलैंड है, आपको बोलना है ये Europe का ग्रासलैंड है। क्वेश्चन पूछा जाएगा Australia में कौन सा है, आपको बोलना है Australia में डाउन्स हैं। आपको नॉर्थ अमेरिका में पूछा जाएगा, आपको बोलना है नॉर्थ अमेरिका में प्रेरीज हैं, याद रखना है प्रेरीज हैं। आपको पूछा जाएगा साउथ इंडिया में, साउथ इंडिया का मैंने आपको कल बताया, मुझे अभी भी वो याद नहीं आ रहा वो क्या था, कुछ था वो डाउन्स एक जगह पर मैंने बोला था, ठीक है, वो आप देख लेना, मुझे अभी याद नहीं आ रहा है। बट तो आपको करना क्या है, ग्रासलैंड्स को आपको क्या लिखना है, कॉन्टिनेंट्स का नाम लिखना है और यहाँ पर इंपॉर्टेंट ग्रासलैंड्स लिखने हैं। फिर यहाँ पर आप Australia लिखोगे, Australia के सामने डाउन्स लिखोगे, याद रखना। Australia पूरे मैप में पूरे नीचे मैंने किस तरीके से इसको याद रखा, मुझे क्यों Australia बार बार याद आता है, क्योंकि Australia जो है सभी कॉन्टिनेंट्स में सबसे नीचे कॉन्टिनेंट यही है, ठीक है। तो आप बोलोगे इसको वो पूरा डाउन है, मतलब डाउन्स, ठीक है। फिर मैंने नॉर्थ अमेरिका याद रखा, फिर मैंने लिखा नॉर्थ अमेरिका, नॉर्थ अमेरिका में ज़्यादा पियर बेचते हैं, पियर आपने पढ़ा होगा, एप्पल पियर होगा, मतलब वो मैंने प्रेरीज के साथ कंबाइन किया हुआ है, ठीक है, ठीक है। अब उसके बाद आप अपने कोड्स के हिसाब से याद रख सकते हो, प्रेरीज को भी आप याद रख सकते हो, स्टेपीज भी आप याद रख सकते हो। यहाँ पर लिखा भी है, यहाँ पर, यहाँ पर मैंने लिखा है Europe, हाँ, यहाँ पर और भी लिखा है। In south east there are extensive grasslands called steppes similar to prairies of North America. North America में इसको प्रेरीज बोलते हैं। Steppes grasslands are shorter than prairies. अगर दोनों को कंपैरिजन करेंगे, जो ग्रासलैंड, ग्रास अगर आपने बनाया, ये लैंड है आपके पास और लैंड के ऊपर इस तरीके से ग्रास बना होता है, ठीक है, ये ग्रासेस हैं इस तरीके से ग्रास है। यहाँ पर मैं एक और लैंड ले लूँगा, यहाँ पर एक और ग्रास लैंड बनाऊंगा। मैं एग्जाम्पल से आपको पूरा समझ समझा रहा हूँ इस तरीके से, ऐसे ऐसे। अब मैंने कंपेयर किया किसका, किसको कंपेयर किसके साथ किया है, आपको इतना याद रखना है, जो स्टेपीज ग्रास लैंड है वो शॉर्टर है, मतलब ये मैं स्टेपीज लिखूंगा और ये मैं ये, ये लिखूंगा मैं प्रेरीज। इसका मतलब जो है, जो स्टेप्स पे होता है, जो स्टेप्स लेता है वो शॉर्ट होता है, इसलिए उसको ज़्यादा स्टेप्स लगते हैं याद रखने के लिए। तो स्टेपी शॉर्ट होता है और जो प्रेरीज होता है उसका ग्रासेस, ग्रास लैंड जो होता है लंबे होते हैं, ठीक है। दिस रीजन एक्सटेंड्स फ्रॉम, ठीक है, दोनों वैली, अभी मैंने दिखाया आपको दोनों रिवर दिखाया मैंने, दोनों valley in the Romania to Ukraine. याद रखने की जरूरत नहीं है, बस इतना आपको याद रखना है, जो आपको यहाँ पर यही एक पॉइंट है, स्टेपीज और प्रेरीज याद रखना है। उसके बाद दिस रीजन कंटेन्स, ठीक है, चेरनो चेरनोजिम्स इनको बोलते हैं, chernozems soil similar to the black cotton soil. ये क्लासिफिकेशन ऑफ सॉइल, सॉइल को जब हम क्लासीफाई करते हैं, एक होता है रेड सॉइल, ब्लैक सॉइल होता है, डिफरेंट कलर्स ऑफ सॉइल्स होते हैं हमारे पास, लेकिन उसमें से एक और कैटेगरी होती है जिसमें बोला जाता है।
चेर्नोज़ेम्स। लेकिन इतना डीप आपको नहीं जाना है, ये क्लासिफिकेशन है, लेंथी हो जाएगा फिर, ठीक है। उसके बाद the Netherland has reclaimed land from sea by making big embankments embankments along the sea front called as dikes. याद रखना जो नीदरलैंड जो है यहाँ पर क्या हो चुका है, यहाँ पर हमने जो लैंड जो होता है, देखो ये सी है, ये सी है, सॉरी ये सी है, एक सेकंड रुको, ये वाला पोर्शन जो है ये सी है। और नीदरलैंड जो है एम्बैंकमेंट्स, आपको समझना, एम्बैंकमेंट्स का मतलब होता है जो हमारे पास लैंड होता है, लैंड हमारे पास, जब लैंड को आप कटिंग करते हो, लैंड को, लैंड आपके पास से पूरा पूरा लैंड मास था, लेकिन इस लैंड को आपने कटिंग की है, कट कटिंग की और आपने कुछ इस तरीके से बना लिया, आपने कुछ इस तरीके से, इस तरीके से इसकी शेप दी, जो भी मर्जी है आप इस तरीके से भी इसको बना सकते हो, आप इस तरीके से इसको क्रिएट कर सकते हो। जब भी लैंड को आप क्या करते हो, कटिंग देते हो, तो उसको बोलते हैं हम एम्बैंकमेंट, मतलब ये एक्चुअली सॉयल होता है, बस इतना याद रखना। यही लिखा है यहाँ पर, ये कहाँ गया, the Netherlands the Netherland has reclaimed land from sea by making big embankments along the sea front called dikes. और जो इन एम्बैंकमेंट्स को बनाया गया है सी के साइड में, जितने भी एम्बैंकमेंट्स बनाए गए हैं, इन एम्बैंकमेंट्स को क्या बनाया बोला गया है, इन एम्बैंकमेंट्स को बोला गया है, इनको डाइक्स का नाम दिया जाता है, डाइक्स का नाम होता है। जैसे ये हमारे पास एक रिवर होता है, यहाँ पर हम इस तरीके से ऐसे ऐसे बनाते हैं, ऐसे बनाते हैं पानी को रोकने के लिए। मतलब ये जो हम यहाँ पर बनाते हैं सी के आसपास या रिवर्स के आसपास जो भी हम एम्बैंकमेंट्स बनाते हैं उनको हम क्या बोलते हैं, हम डाइक्स बोलते हैं। याद रखने की जरूरत नहीं है, बस समझा समझना जरूरी था। कुछ इंपॉर्टेंट देखेंगे यहाँ पर, एक बैंक है जिसको बोला जाता है डॉगर बैंक, याद रखना sir wheat is the most important crop of Europe, याद रखना वीट जो है इसको कंसिडर किया जाता है इंपॉर्टेंट क्रॉप यूरोप का। Norway has very advanced and well equipped vessels for deep sea fishing. Deep sea fishing के लिए नॉर्वे के पास एडवांस्ड ये इक्विपमेंट्स होते हैं जिसके वो जिसके लिए वो जिससे वो क्या करते हैं, फिशिंग करते हैं। याद रखने की जरूरत नहीं है, बट इतना आपको पता होना चाहिए। लेकिन वीट याद रखना, wheat is the most important crop of Europe, examination point of view के लिए नोट करना। जिसको मैंने यहाँ पर टिक ऑलरेडी किया, ये इंपॉर्टेंट है। एक बैंक है जिसको बोला जाता है Dogger bank in UK. Question पूछेगा डॉगर बैंक कहाँ पर, आपको बोलना है यूके में है, और ये इसको बोला जाता है इंपॉर्टेंट फेमस फिशिंग ग्राउंड। ये इसलिए फेमस है क्योंकि यहाँ पर क्या होता है, फिशिंग ज़्यादा हो जाती है इस बैंक के ऊपर, जिसको बोलते हैं डॉगर बैंक। बस इतना आपको याद रखना है, जिस चीज़ पे मैं ज़्यादा फोकस करूँगा उस चीज़ पर आपको ज़्यादा याद रखना है। उसके बाद आगे चलते हैं, जिसको मैंने टिक किया, एक केनाल है जिसको बोला जाता है कील केनाल, याद रखना K I E L, Kiel canal जो है ये कनेक्ट करता है नॉर्थ सी किसको, किसके साथ, बाल्टिक सी के साथ थ्रू जर्मनी। इसलिए यहाँ पर आपको याद रखना ये नॉर्थ सी है, मैंने दिखाया आपको, मैंने बाल्टिक सी को भी आपको दिखाया। एक चैनल है जिसको बोला जाता है कील चैनल, ये मैंने एक चैनल बनाई है, और ये किसके थ्रू पास था आपको बोला, ये पूरा जो है ये जर्मनी के थ्रू पास हुई थी ये चीज कील चैनल जो है जर्मनी के थ्रू पास होता है, इसको बोला जाता है कील कैनाल। ग्रीनलैंड दिखाया मैंने आपको, ग्रीनलैंड जो है, Greenland the world's largest island belongs to Denmark. ये भी आपको परसों भी मैंने बताया, आज भी मैंने आपको दिखाया, उससे पहले वाले लेक्चर में भी बार बार दिखा रहा था। ग्रीनलैंड जो है इस तरीके से मैं ऊपर दिखाया था, ग्रीनलैंड जो है यहाँ उसको डेनमार्क बोल सकते हो। तो ग्रीनलैंड जो है ये वर्ल्ड लार्जेस्ट आइलैंड है, ये किसका पार्ट है आपको बोलना है ग्रीनलैंड सर ये डेनमार्क का पार्ट है। I hope ये बात आपको पूरी समझ आ रही होगी। Copenhagen capital of Denmark is also known is also known as the key of the Baltic. Question पूछा जाएगा कि कैपिटल क्या है डेनमार्क, आपको बोलना सबसे पहला डेनमार्क जो है इसका कैपिटल जो है आपको बोलना है कोपनहेगन। दूसरा जो है इसको क्या नाम दिया जाता है, आपको बोलना है की ऑफ बाल्टिक। जो बाल्टिक जो है उसके उसको की नाम दिया जाता है इसको, बस याद रखने के लिए ये। Finland is also known as land of forests and lakes. Question पूछा जाएगा फिनलैंड को क्या बोला जाता है, आपको बोलना है land of forests and lakes, आपको याद रखना है, है ठीक है। हेलसिंकी याद रखना, Helsinki capital of Finland. Helsinki जो है ये फिनलैंड का capital, also known as white city of north. ये सभी फैक्ट्स आपको टिप्स पे होने चाहिए, ये फैक्ट्स इसमें कुछ नहीं कर सकते, इसमें आपको याद रखना ही पड़ेगा, इसमें कोई शॉर्टकट नहीं है। कोपनहेगन कैपिटल डेनमार्क, ठीक है। उसके बाद जो है की, इसको बोला जाता है की ऑफ बाल्टिक। उसके बाद फिनलैंड है, इसको बोला जाता है land of forest and lakes, ठीक है। उसके बाद हेलसिंकी जो है इसको कैपिटल फिनलैंड का बोला जाता है और इसको white city of north north बोला जाता है। एक माउंटेन है, ठीक है, याद हाँ ये याद रखो, ठीक है, याद रखो ये लाइट हाउस ऑफ मेडिटेरेनियन, शायद मैंने आपको बोला भी होगा, लाइट हाउस ऑफ मेडिटेरेनियन एक famous, a famous Stromboli mountain, a famous Strom, याद रखना, Boli mountain located on lips Lipri Lipri island, Lipari island, याद रखना Lipari island, a famous Stromboli mountain located on Lipari island near by Sicily, ठीक है, सिसिली, ठीक है, कंटेन फ्रीक्वेंट वॉल्केनिक इरप्शन, ठीक है, वॉल्केनिक इरप्शन रीजन है ये, hence it is called as light house of Mediterranean. इस रीजन को क्या बोला जाता है, कौन सा वाला रीजन, जो ये स्ट्रोम्बली माउंटेन रीजन जो है इसको बोला, यहाँ पर क्या देखने को मिल रहा है आपको बोलना है ये स्ट्रोम्बली माउंटेन जो है इसमें वॉल्केनिक इरप्शंस देखने को मिल रहे हैं, फ्रीक्वेंट वॉल्केनिक इरप्शंस, इसलिए इसको बोला जाता है light house of Mediterranean. Question पूछा जाएगा किस माउंटेन को आपको बोलना है, स्ट्रोम्बली माउंटेन को light house of Mediterranean consider किया जाता है। उसके बाद जो इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, वो यहाँ पर जो मैं कल बताऊंगा आपको इंपॉर्टेंट गल्फ और बे, इसका कोड भी जो है, ठीक है, ये आपको बताना है। और आपको जो क्वेश्चन मिलेंगे, एक दो क्वेश्चन जो आपको मिलेगा वो इस पेज से आपको दो तीन क्वेश्चन मिलेगा। कल मैं यही इंपॉर्टेंट स्ट्रेट्स को फिर से लेकर आऊँगा, लेकिन ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है जहाँ से आपको हमेशा क्वेश्चन मिल जाएगा। एक या दो क्वेश्चन तो इसी पेज से मिल जाएगा आपको, तीन भी मिल सकते हैं अगर उसने ज़्यादा छेड़ दिया तो इनसे पूछ सकता हूँ, ठीक है।
फिर मैं बताऊंगा कि क्या क्या एल्प्स और ये एल्प्स मैंने ऑलरेडी बताया हुआ है, थोड़ा सा यूराल के बारे में ऑलरेडी बताया हुआ है, तो ये आप याद रख सकते हैं यहाँ पर। Thank you so much for watching me.